लिखे जो खत जे जो तेरी आद में हजार रंग में लिखे दिखा तुझे लिखे जो खट तुझे लिखे जो खट विखे दिखे कुछ वर्दा के लिए भी ने गीत लेगे 1965 का जो गीत, Classicals गीत रहा जिसमे उनों ने कही गीत रहे लिखे जो खत उजे है अर उसके लिए कही और楽्सी गीत लिए भी जे उनके कही और जे शहर उनके जनकारी के लिए मुसापिर फशे मुसापिर मेढी क्या गीत उनोंने बहुत टाइम को अंतरों के अंदर इसको लिखा उसकम लहमे में उसकी गीत को लिखा और यह गीत त्यार हो और अशक मेड़ू की जो चर्चा थी रूमेंस का जो दौर था उसमें दो लोग जो है चाने वाले तरखते थे आशक थे और वो खत का दोर था और खत का दोर बहुत पाइदार रहा तो यहां पे इसकी जनकारी के लिए हम किशोर्दा का जो है गीत है जिसमें जो उन्होंने गाया शोखियों में गिला शोखियों में शोखियों में गिला शोखियों में दोस्तों यह किशोरदा ने गाया और उसके लंहां अहत्ता ने भी गाया कोईश नहीं मेरा दिल है दोस्तों 1968 में जो है कुमारा बाप के लिए एक गीत गाया लेकिन जहां पे जो गीत है वो रफिका जो क्लासिकल सिंगर्स का जो गीत बहुत इसकी चर्चा थी जो खतु एक चताबत आशच के प मद गाया रे लो你 ले होगते शाच के लिए गीत गीत जो द्लिक कमार पे और मुहमद रफिक की आवास को जजज Slodhan सिरु ले लिकिन यहां पे लिखे जो खत्जे वो तेरी आद में हजार रंग में दोस्तों ये जो मुहमद रफी का गीत सरहा ये जो खतूत का दौर था पर उसके बाद कई गीत लिखे गए जिसमें चिठी आई है आई है आई है चिठी आई दोस्तों ये 80's के दौर के गीत हैं लेकिन आप इसको यूटूब पे आप कमेट्स तलाश में कर सकते हैं और इसको आप कमेट्स कर सकते हैं ये जो चिठी का दौर था ये बहुत पाइदार रहा है ये जो मुहमद रफी की क्लासिकल सौंग्स थे तो दोस्तों आज चिठी को पाल्स धास दौरिंज की जो मालूमात थी अब हम ने दी तो थोड़ी बोरी अमचों खलती हो माफ करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थेंक फॉर वाचिंग